भारतीय जनता पार्टी के नौ संस्करण कि कौन कितना कड़ा हिंदू है, लेकिन हिंदू धर्म की आत्मा पर ऐसा वज्र प्रहार किया कि छत बिछत हो गया है समाज। लगातार लोग फोन कर रहे, कराह रहे हैं कि मैंने कैसा विधायक चुना। अब बताइए, एडीआर की रिपोर्ट है, महिला कॉलेज वहां खुला और वो महिला कॉलेज में इन्होंने नामांकन अपना करा लिया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बाबा रामदेव का डिटर्जेंट पाउडर से धो दिया गया। कहा क्या कोई बात नहीं है, हमारा विधायक है तो महिला कॉलेज में पढ़ेगा। या बताइए कि पुरुष भी एडमिशन ले सकता है, वो भी अविवाहिता है। उन्नीस सौ तिरानवे में ये काम आपने गुनाह कर दिया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। हमारे साथ बातचीत करने के लिए जदयू के प्रवक्ता शाह एमएलसी Neeraj Kumar है। Neeraj Kumar जी पर उन्होंने कहा था कि हॉटवेट जेल से बात करते हैं और मंत्री नहीं बनने को लेकर विरोध करते थे, बचौल जी बोल रहे थे।
देखिए, हिंदू धर्म के fire brigade Bharatiya Janata party के नौ संस्करण कि कौन कितना कड़ा हिंदू है, लेकिन हिंदू धर्म की आत्मा पर ऐसा वज्र प्रहार किया कि छत बिछत हो गया है समाज। बिस्फी के लगातार लोग फोन कर रहे, कराह रहे हैं कि मैंने कैसा विधायक चुना। अब बताइए, एडीआर की रिपोर्ट है और उन्होंने अपने स्नातक की पढ़ाई उन्नीस सौ तिरानवे में पूरा किया, उन्होंने एफिडेविट किया और पढ़ाई कहाँ पास किया? रामसेवक सिंह कॉलेज सीतामढ़ी, सीता की नगरी, सीता जन्म जगत जननी सीता महिला कॉलेज वहाँ खुला और वो महिला कॉलेज में इन्होंने नामांकन अपना करा लिया। हे हिंदू धर्म के ठेकेदार, आप तो त्रिपुंडधारी हैं, आपने ऐसा कैसा अनर्थ कर दिया कि जहाँ माँ लक्ष्मी विराजती है, माँ सरस्वती विराजती है, माँ काली विराजती है, वह बेटियों के लिए कॉलेज हमारे पूर्वजों ने खोला था, वहाँ नामांकन आपने कर करके कितना बड़ा सामाजिक पाप किया है, असाधारण पाप। लेकिन भारतीय जनता पार्टी बाबा रामदेव का डिटर्जेंट पाउडर से धो दिया गया। कहा क्या कोई बात नहीं है, हमारा विधायक है तो महिला कॉलेज में पढ़ेगा, वहीं से ज्ञान लिए ही। चाहे तो ज्ञान की डिग्री गड़बड़ है, गड़बड़ झाला है, या वो महिला कॉलेज में कभी परमिशन मिला जला, यह बताइए कि पुरुष भी एडमिशन ले सकता है, वो भी अविवाहिता है। उन्नीस सौ तिरानवे में ये काम आपने गुनाह कर दिया और आप हिंदू धर्म के बड़े माने ठेकेदार माने जाते हैं, त्रिपुंडधारी हैं, हो सकता है क्षेत्र में त्रिदंड भी ले लेते होंगे कि हम त्रिदंड लेकर के घूम रहे हैं, हिंदू धर्म की लगातार वकालत करते हैं। तो हिंदू धर्म ने इतना बड़ा गुनाह, बेटी का तो हम आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, लेकिन ये बदलते दौर में भाजपा का हिंदुत्व है। और हम उम्मीद करते हैं कि माननीय सम्राट चौधरी जी जरा ज्ञान दीजिए इस पर, विजय सिन्हा जी, माननीय गिरिराज सिंह जी जरा ज्ञान दीजिए कि पुरुष होकर के आपके दल के विधायक ये महिला कॉलेज में कैसे वास कर रहे थे, इनका शैक्षणिक वास कैसे हो गया था वहाँ। तो इसलिए हम यही कहेंगे भारतीय जनता पार्टी को कि हे धर्म के ठेकेदारों, इतना फर्जीवाड़ा मत करना कि हिंदू धर्म की आत्मा ही कराह उठे और माँ सीता की जगत जननी धरती पर जो आपने पाप किया है, शिक्षा के नाम पर जो अनाचार किया है, पाप किया है, उस पाप के लिए दंड के भागी भाजपा तो नहीं बनाएगी, लेकिन माँ सीता जरूर दंड देगी। हमको इतना एकदम मेरा पूर्ण विश्वास है।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज जी हैं जिन्होंने अभी बयान दिया कि बजरंग दल पर अगर बैन होगा तो मस्जिदों पर क्यों नहीं।
नहीं, क्यों लगेगा बजरंग दल पर? हमारे सांसद ने यह बताया कि भाई अनुभव के आधार पर, अनुभव यह था कि बजरंग दल का नाम लेकर करके गिरफ्तारी हुई है, उसका जन्मपत्री वहाँ से ले लेना चाहिए लोग को, जो कोर्ट उट से आया है ना, वो सब जन्मपत्री में लिखा हुआ है किसका वंश गोत्र कौन है, कौन जात, कौन संगठन का है, बजरंग दल का है। तो ये बजरंग दल कहाँ का है? बजरंग बली कहते दंगा फैलाने के लिए। अरे किसी पर कोई रोक, हाँ रोक लगाएंगे तब, जब हम जागते हैं तब आप, जब हम कार्रवाई करते हैं तब। पीएफआई से कैसा रिश्ता है? तो बड़ा शानदार रिश्ता अमित शाह जी का रहा है। पीएफआई का कार्यालय हजरत निजामुद्दीन में आदरणीय गृह मंत्री जी के, जो नहीं वो पूर्णिया में एयरपोर्ट खुलवा दिए या वहाँ रजौली में तापघर खुलवा दिए, उन्हीं के बेचारे के छत्र छाया में वहाँ कार्यालय खुला हुआ था, उसको प्रतिबंध नहीं। कर्नाटक में भाजपा शासन कर रही थी, अब तो देखिए हाल क्या है। 2020 में वहाँ विस्फोट हुआ, पीएफआई का नाम आया, इन लोगों ने रोक नहीं लगाया। अब तो मतदाताओं पर भरोसा टूट गया, कहा बजरंग बली का नाम लेके वोट दो। अरे वोट तो देंगे ही, अगर आप यह कह दीजिएगा कि हे बजरंग बली आपको मानने वाले इतने लोगों को रोजगार दे दिया, तो सब लोग बजरंग बली के नाम पर दे देगा। तो बताइए 8 साल हो गया और 2 करोड़ एकदम नगदे बोले थे कि हर साल नौकरी देंगे, और लोकसभा में अब तक सात लाख बाईस हजार तीन सौ ग्यारह लोगों को नौकरी इन लोगों ने दिया है। अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो मुझ पर मानहानि का मुकदमा करें। मात्र इतनी नौकरी दिया है, तो इसमें हनुमान जी के भक्त कितने हैं? हम लोग हनुमान जी के भक्त नहीं हैं, हम लोग भी हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, मंगल को सुंदरकांड पढ़ते हैं, लेकिन ये सब नकली देखिए ना। अब, अब इससे बड़ा क्या है? ये तो हनुमानों जी के, सीता जी के, राम जी के सबके पूजा करते हैं बचौल जी। आई में देखिए तो बाप रे बाप, इतना गड़बड़ झाला करता है कोई आदमी, ऐसा नहीं करना चाहिए। वो नरेंद्र मोदी जी के बारे में हम लोग को मालूम था कि उनका डिग्री संदेह के घेरे में, ये तो जो Bihar के बीपीएल प्लेयर हैं वो भी मार रहे हैं उसी में छक्का कि हम भी गंगा नहा लें मोदी जी के नाम पर।
अभी विजय सिन्हा का आज बयान आया था, विजय सिन्हा ने कहा था कि जिस तरह से बजरंग दल पर बैन होगा तो बजरंग बली को रोका थे, रोके थे रावण ने, तो रावण का क्या हसर हुआ।
अरे फिर हिंदू धर्म का अपमान कर दिया। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी बारह राज्य में रह गया है। अरे रावण की पूजा होती है, ज्ञान लीजिए, रावण की भी पूजा होती है इस देश के अंदर में, दक्षिण भारत में। अगर नहीं जानकारी है तो जहां मैंने है नहीं, जहां हारने का संभावना है कर्नाटका में, वहीं संवाद कर ले, पता चल जाएगा कि दक्षिण भारत में रावण का। अरे रावण तो ब्राह्मण ब्राह्मण विद्वान था और रावण का रावण का मुकाबला भी हुआ था धर्म और अधर्म के बीच में। इसलिए आज का राव आज का तो इस हिंदी भाषी प्रदेश में आज का रावण कौन माना जाएगा? अदानी टाइप का लोग जो देश के दौलत पर कब्जा कर लिया। तो जरा उसके बारे में भी बताइए ना। और भारतीय जनता पार्टी यह कहती है कि जातिगत जनगणना ज़्यादा जरूरी है कि 30 साल 35 साल में कितने लोगों को कौन जात का नौकरी मिला। अरे यही तो करा रहे थे, इससे आपको आपका पोल खुलने वाला था। यही तो केंद्रीय सेवा में कितने लोगों को पूरे देश में सात लाख बाईस हज़ार तीन सौ ग्यारह लोग को नौकरी मिला, तो उसमें कितना लोग Bihar का है, किस जाति का है, किस धर्म को मानने वाला है, और Bihar सरकार ने भी जो नौकरी दिया उसका भी खुलासा हो जाता। तो आपको तो जाति गणना से पेट में दर्द है, नहीं तो रविशंकर प्रसाद क्या कर रहे हैं अभी? जब मोदी जी मंत्रिमंडल से छुट्टी उनको दे दिए तो आप जाति गणना के अगर पक्षधर थे तो आप क्यों नहीं इंटरवेन किए? और मेरा सवाल भाजपा से है कि भाजपा यह बताए कि पिछड़ी जाति का कक्षा एक से आठ तक के छात्रवृत्ति आपने क्यों बंद कर दिया, और आपने दस प्रतिशत जो सामान्य जाति को आरक्षण दिया है, तो अगर तो आपने पिछड़ा उसको मान लिया शैक्षणिक रूप से, आर्थिक रूप से, तो सबको स्कॉलरशिप दीजिएगा। ये बेचारा विदेशी है कि सबको नहीं दीजिएगा? तो इस सब का पोल खुलता। इसीलिए ये लोग कहता है कि इसके कराने में गंभीर नहीं थे। तो आप गंभीर थे ना, आप बाबा रामदेव का दवा ववा खा लेते, एलोवेरा का जूस भी पी लेते और जाके कोर्ट में बहस करते कि भाई सरकार का नीयत सही है, नीति सही है। राजनीति में मतभेद होते रहता है, लेकिन हम यह कह रहे हैं कि अगर आप जातिगत जनगणना के पक्ष, जाति गणना के पक्ष में थे तो भारतीय जनता पार्टी ने हस्तक्षेप क्यों नहीं किया?
बाबा बागेश्वर धाम वाले बाबा आ रहे, मिलने जाइएगा क्या?
नहीं, हम हम जाएंगे मिलने। देखिए हमारा हम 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 रोज़ मिलते हैं बाबा से, बाबा से हम लोग का साक्षात्कार होते रहता है। अब बाबा के प्रति सम्मान भी है, लेकिन एक बाबा और है आसाराम बापू, वो जेल में है। तो भारतीय जनता पार्टी हम समझते हैं कि देश दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा है, शक्ति केंद्र बना हुआ है जगह जगह इसका गांव के अंदर में। तो कोर्ट से परमिशन लेकर के उनका बजाबता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पूरे देश के भाजपा के भक्तों को, उसमें Bihar के भी लोग को शामिल, आम लोग आदमी को, अरे कोई बाबा किसी पार्टी के तो होते नहीं है। तो आसाराम बापू ने कैसे आशीर्वाद दिया था जो इतना बड़ा पद प्रतिष्ठा देश में मिल गया, तो उनका प्रवचन जब हो जाएगा ना उसके बाद हम सोच सकते हैं इस पर।
उसके बाद हम सोचने को मजबूर हो जाएंगे, जन दबाव हमारे ऊपर बढ़ जाएगा। भाजपा पहले उनका लाइव टेलीकास्ट करे।
दिव्य दरबार भी लग रहा है पंद्रह तारीख को, जिसमें अर्जी लगाने के लिए केंद्रीय मंत्री भी लाइन में लगे हुए हैं।
ए बिल्कुल। अच्छा, मोदी शाह जी, मोदी जी का भरो, मोदी जी का आशीर्वाद अब लेके क्या करेगा लोग? मोदी जी पंद्रह में आशीर्वाद दिए, हार गया Bihar में लोग। मोदी जी आशीर्वाद दिए अमेरिका में जाके डोनाल्ड ट्रंप को, वो हो गया डीएलए में डंप। तब भैया जब समय जब आपका खराब होगा ना तो यही हाल होता है। मोदी जी, अमित शाह जी, नीतीश जी के समय तो आपका परेशानी था, एंट्री बैन था। अब तो ये लीजिए आपका यहाँ लोकल बीपीएल प्लेयर कभी मुख्यमंत्री घोषित कर दे रहा आपका अधिकार छीन के, और कभी वह कह रहा है कि मन में रखे हुए लोग है ये कोई काम लायक नहीं है, अब यही अब बाबे के भरोसे हम पार लगाएंगे।
ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे जदयू के प्रवक्ता Neeraj Kumar ने तमाम सवालों का जवाब दिया। खबर का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। फर्स्ट Bihar से शैलेंद्र कुमार।
चलो ऊपर चलो।